भैरव बाबा का ये उपाय बदल देगा आपकी किस्मत। सभी को जय माता की। तो सब जानते हैं कि दीपावली का पर्व आ रहा है, अभी नवरात्रि का पर्व चल रहा है और जो दीपावली से पहले शनिवार आता है, उस शनिवार पर यदि भैरव बाबा का आप ये पांच लड्डू और कच्चे दूध का उपाय कर लेते हैं तो जिन लोगों के काम धंधे रुके हुए हैं, जिन लोगों के शरीर में बीमारियां रहती हैं या जिन लोगों के शत्रु बहुत ज़्यादा हैं, जिन लोगों को क्रोध बहुत ज़्यादा आता है, आपस में परिवार में कलेश रहता है, किसी की आपस में बनती नहीं है और जब भी आप किसी कार्य को करने लग जाते हो तो कार्य लगभग लगभग संपूर्ण होने की कगार पर होता है, तभी जाकर के आपका कार्य बिगड़ जाता है। तो इन सभी कारणों से बचने के लिए और इन सभी मुसीबतों से निकलने के लिए आपको भैरव बाबा का ये उपाय हर मुसीबत से बचा देता है। जो लोग नवरात्रि पर्व में माँ काली की सेवा कर रहे हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने दुर्गा माँ और दुर्गा माँ माँ के साथ माँ काली की भी जोत लगाई है, माँ काली के मंत्रों का जाप कर रहे हैं। देखिए, कई जगह तो भैरव को माँ काली के पति रूप में माना गया है क्योंकि शिव के ही रूप थे, और कई जगह इनके पुत्र रूप में भी भैरव चलते हैं। तो अगर आप माँ काली को पूज रहे हो, माँ काली को कोई भी भोग दे रहे हो, प्रसाद दे रहे हो और साथ में आप भैरव बाबा के लिए कोई उपाय नहीं कर रहे हो, उनको कोई भोग प्रसाद आप नहीं दे रहे हो, तो आपका जो कार्य है वो अधूरा बनता है। क्योंकि माँ काली के साथ साथ इनको भोग देने का वरदान भी इनको मिला हुआ है। और ये बात बिल्कुल सत्य है, जो लोग माँ काली की पूजा करते हैं, माँ काली के उपासक होते हैं, यदि वो भैरव बाबा के उपाय ना करे, भैरव बाबा को भोग प्रसाद ना दे, उनके नाम का आ, कोई भी अपने दरबार में या फिर जो लोग दरबार नहीं भी लगाते हैं, जो लोग खाली माँ की पूजा करते हैं, सेवा करते हैं, मंत्र जाप साधना करते हैं, अगर भैरव जी के लिए वो भोग प्रसाद नहीं निकालते हैं तो उनकी कहीं ना कहीं साधना भी अधूरी रह जाती है। और उनके जो दरबारों में कार्य होते हैं, जो संकट उठाने का कार्य होता है, जो आप किसी का भी क्रोध बहुत ज़्यादा किसी व्यक्ति को आ रहा है, कोई बीमारी से ज़्यादा ग्रस्त हो जाता है, शनिवार और अमावस्या के दिन किसी को ज़्यादा ही कुछ लोग बोलते हैं कि हमें शनिवार अमावस्या के दिन हमारे घर में ज़्यादा झगड़ा हो जाता है, क्लेश बढ़ जाता है, छोटी छोटी बातों पे अचानक से झगड़ा और गुस्सा बहुत तेज आने लग जाता है, तो इसका क्या उपाय कर सकते हैं? देखिए, भैरव बाबा का ये जो उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, ये आपको लगभग लगभग हर संकट से मुक्ति देने वाला है। तो सबसे पहले तो आपको पांच शनिवार के लिए पांच बूंदी के लड्डू भैरव जी के लिए किसी भी निर्जन स्थान में रख देने हैं, या फिर किसी भी माँ काली मंदिर में अगर भैरव जी का स्थान बना हुआ है तो वहाँ पर आप भैरव जी के नाम के पांच लड्डू उस व्यक्ति के ऊपर से उतार करके जिसके अंदर बहुत ज़्यादा क्रोध है, पांच शनिवार जरूर दें।
और दूसरा है कच्चे दूध का उपाय कि अगर आपके परिवार में ज़्यादा ही कलह का वासा रहता है तो लास्ट वाली रोटी जो होती है उसको कच्चे दूध में डुबा करके आप किसी भी कुत्ते को खिलाएं, काले कुत्ते को खिलाएं स्पेशली। कुत्ता जो है वो मेल होना चाहिए, यानी कि कुतिया नहीं होनी चाहिए। आपको काला कुत्ता देख लेना कहीं पे भी, उसको आप कच्चे दूध में डुबा करके रोटी ज़रूर खिलाएं। ये उपाय आप 21 दिन या 41 दिन करें और जो दूध आप कुत्ते को दे रहे हैं उस दूध में पांच बतासे उतार के जिस भी व्यक्ति के क्रोध आता है उसके ऊपर से उस दूध में डाल करके वो रोटी आप कुत्ते को खिला सकते हैं। तीसरा उपाय रहता है इनका खिचड़ी का, यानी कि आपको खिचड़ी चढ़ानी है देसी घी में बना करके किसी भी भैरव मंदिर में, कहीं भी भैरव के स्थान पे, या फिर भैरव मंदिर भैरव स्थान अगर नहीं है, क्योंकि जब भी कोई उपाय बताते हैं लोगों के बहुत कमेंट आते हैं हमारे पास इसका मंदिर नहीं है, हम उपाय कैसे कर सकते हैं, स्थान नहीं है कैसे उपाय कर सकते हैं, हमारे यहाँ बहता पानी नहीं है तो हम कैसे उपाय कर सकते हैं, तकरीबन तकरीबन हर चीज़ के ऊपर। तो अगर आपके यहाँ भैरव मंदिर या भैरव स्थान नहीं है तो माँ काली के स्थान पर ही आप भैरव जी के नाम का चढ़ाएं। अब देखिए जो लोग नारियल चुनरी पान पेड़ा माँ को समर्पित करते हैं तो उसमें जो पांच बतासे का उपाय बताया जाता है वो भैरव जी के नाम के रहते हैं। जो पांच लड्डू दिलवाए जाते हैं वो भी भैरव जी के नाम के रहते हैं और लोग इस चीज़ को समझ नहीं पाते हैं। तो जो स्पेशली खास करके माँ काली के साधक होते हैं, माँ काली की जो सेवा करने वाले होते हैं, उनको भैरव जी के ये उपाय जरूर कर लेने चाहिए। कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं कि हम अपनी गद्दी पर, अपनी चौकी पर या फिर हमारे घर में हमारे कुल देवता के रूप में ही भैरव जी चलते हैं, तो हम क्या कर सकते हैं, हम उनको क्या डेली में भोग लगा सकते हैं, डेली में हम उनको कैसे मना सकते हैं, क्या हम उनके नाम का स्थान किसी भी रूप में चांदी में या फिर सोने में हम उनको पिंडी रूप में पूज सकते हैं। बहुत सारे सवाल रहते हैं। देखिए अगर आपने अपने घर में माँ काली की मूर्ति को प्राण प्रतिष्ठा किया है, यानी कि कोई आपके पास पत्थर की, फाइबर की कोई भी मूर्ति अगर आपने माँ की अपने घर में स्वरूप रखा है, प्राण प्रतिष्ठित जो मूर्ति है, पंडित जी से आपने उसकी प्राण प्रतिष्ठा करवाई है, तो उसके साथ साथ आपको भैरव जी का स्वरूप भी जरूर रखना चाहिए, चाहे वो फोटो तस्वीर ही क्यों ना हो। तो भैरव जी के लिए आप डेली में देखिए इनका भोग वैसे तो वास्तव में खिचड़ी होता है, वैसे तो ये तामसिक भोग ही लेते हैं, इनको सात्विक भोग नहीं दिया जाता। पर यदि आप भैरव जी को बटुक भैरव के रूप में पूजते हैं सात्विक रूप से, तो क्या है कि आपके जो रुके हुए कार्य हैं वो बनने लग जाते हैं और आपके ऊपर जो माँ काली की कृपा है वो आने लग जाती है। क्योंकि अगर इनको नहीं मनाया गया साथ में तो माँ काली की कृपा जो है रुक जाती है। बच्चे बोलते हैं ना, हमें माँ काली की सेवा करते इतने दिन हो गए, हमें इसका फल नहीं मिल रहा है। तो माता तो सिर्फ आदेश करती है, कार्य आपके भैरव जी ही करते हैं। तो भैरव जी के नाम का आपको डेली में आपके घर में कुछ भी मीठा है, पांच बतासे रखिए, पांच लड्डू, पांच देने का सामर्थ्य नहीं है, दो लड्डू आप शनिवार को दीजिए, साप्ताहिक भोग आप दे सकते हैं। और डेली में आप इनको खिचड़ी ही समर्पित करें, खिचड़ी समर्पित करें या फिर रोटी की आप चूरी बनाकर भी इनको चढ़ा सकते हो। देखो, मीठे में जो माँ को नैवेद्य लगता है वही नैवेद्य आप इनको भी चढ़ाओ। इनके भोग में लौंग भी चढ़ सकती है, इलायची भी चढ़ सकती है। तो ये छोटी छोटी बातें जो है ध्यान रखने वाली होती हैं। इन सभी छोटी छोटी चीज़ों को आप ध्यान में रखते हैं तो आप अपनी भक्ति में जो है सफलता पाने लग जाते हैं। और जिन लोगों को रहता है कि हमें क्रोध आता है या फिर हमारे घर में कलेश रहता है, वो भैरव जी के उपाय अगर कर लेंगे सच्ची श्रद्धा के साथ तो उनके घर से हारी, बीमारी, क्रोध, दुख, कष्ट, कलेश धीरे धीरे सब निकलने लग जाता है। क्योंकि यहाँ पर श्रद्धा और भाव का ही खेल सारा होता है। बिना श्रद्धा और बिना भाव के किया गया कोई भी कार्य जो है सफल नहीं होता है। किसी व्यक्ति ने अगर माँ काली के लिए चोला खरीद लिया, कोई भी गहना उनके लिए खरीद लिया, आभूषण आप खरीद करके ले आए और भैरव जी के लिए आपने एक काला कपड़ा तक नहीं रखा, काला साफा तक नहीं रखा, तो माँ काली जो है उस भोग को, उस वस्त्र को स्वीकार नहीं करती हैं। और ये जानकारी आपको कोई बताता भी नहीं है, क्योंकि हमारे चैनल पे जो है छोटी-छोटी अंतरंग, जो अंतर की बातें हैं वो बताई जाती हैं। इन छोटी-छोटी चीज़ों को जानने के लिए, छोटी-छोटी जानकारियाँ हासिल करने के लिए आप Diwani pathri wali चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, अपने रिश्तेदारों के पास शेयर करें ताकि आपके साथ-साथ अन्य लोगों का भी भला हो सके। और छोटी-छोटी जानकारियों को करने से पहले भगवान ने आपको बुद्धि दी है, बुद्धि के साथ विवेक के दिया, अपने विवेक का इस्तेमाल जरूर कर लें, क्योंकि हम केवल जानकारियां देते हैं, किसी भी कार्य को करने के लिए आपको प्रेरित नहीं किया जाता है। तो अगर जानकारी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। सभी को जय माता की।